नमस्कार, annpurna khana with gana YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। I hope फ्रेंड्स आप सब लोग ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स किस किस को बासी रोटी खाना पसंद नहीं है? तो जिनको रोटी बासी खाना पसंद नहीं है, आज से उनकी बासी रोटी फेवरेट हो जाएगी, क्योंकि मैं इतना मज़ेदार चटपटा नाश्ता बासी रोटी से बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप उंगलियाँ चाटते रह जाओगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दो बासी रोटी ली है और इसके मैं छोटे छोटे से टुकड़े यहाँ पे कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स बहुत ही डिफरेंट नाश्ता है और सबकी समस्या रहती है रोज़ की, आज बासी रोटी बची है तो इसको खाए ना, वेस्ट हो जाती है, अनाज है तो वेस्ट ना करें। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, आपके जो परिवार के सदस्य हैं उनको ये रेसिपी यकीन मानिए फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। बल्कि अब आप रोज़ दो चार रोटी बचाओगे और इस तरह का नाश्ता आप बनाओगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने इसके ये छोटे-छोटे से टुकड़े कर दिए हैं रोटी के और यहाँ पे ले लिया है फ्रेंड्स मैंने एक मिक्सी का जार। तो फ्रेंड्स जो ये रोटी है इसको मैं इस जार में यहाँ पे ट्रांसफ़र कर रही हूँ और हमें जो ये रोटी है इसको दरदरा यहाँ पे पीस लेना है। तो इससे क्या होगा, जो हमारा नाश्ता है वो देखने में भी बहुत ही गजब का लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इसको दरदरा इस तरह का पीस लिया है। इससे ना ज़्यादा मोटा रखे आप, ना ज़्यादा बारीक करना है। तो यहाँ पे मैं इसके लिए एक बाउल ले लूँगी और बाउल में मैं ये जो रोटी का हमने दरदरा पीस के ये चूरा बनाया है तो यहाँ पे इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने रोटी के जो ये दरदरा पीसा था उसको ट्रांसफ़र कर दिया है। और अब हम क्या करेंगे, ये ली है फ्रेंड्स मैंने एक कटोरी यहाँ पे सूजी। सूजी आप मोटी बारीक जैसी भी आपके घर में उपलब्ध है आप इस नाश्ते को आराम से बना सकते हो। तो यहाँ पे फिर से मैंने एक दूसरा जार ले लिया है और इसमें मैंने ये सूजी को ट्रांसफ़र कर दिया है। और यहाँ पे ले ली है फ्रेंड्स मैंने पाँच चम्मच दही। दही फ्रेंड्स ये नॉर्मल दही है, खट्टी दही नहीं है। इससे क्या होगा, जो हमारा नाश्ता है बहुत ही गजब का बनेगा। और यहाँ पे थोड़े से मैंने मटर ले लिए हैं। मटर यदि आपके पास कोई और सब्जी है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और फ्रेंड्स यहाँ पे आधा चम्मच लिया है मैंने चीनी। ये नमकीन को बहुत ही अच्छा बैलेंस करता है तो इसलिए मैं मीठा भी यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और एक चम्मच मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है, इससे नाश्ता हमारा बहुत सॉफ्ट मुलायम बनेगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है और जिस कटोरी से मैंने यहाँ पे सूजी ली थी उसी कटोरी से मैं यहाँ पे एक कटोरी पानी ले रही हूँ। मेज़रमेंट के लिए कोई कप या कटोरी सेट कर लें, इससे आपका नाश्ता बहुत ही परफेक्ट बनेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इस तरह का एक स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स यहाँ पे जो रोटी के क्रम्स है ना, उसी में हम क्या करेंगे, जो ये बैटर बनाया है ना हमने, ये हम इसी क्रम्स में हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स अब यदि आपके पास कोई सब्जियां है जो आपको पसंद है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। मैं थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज ले रही हूँ और दो तीन हरी मिर्च मैंने यहाँ पे फाइन चॉप की हुई ऐड की है और खूब सारा मैंने यहाँ पे हरा धनिया ऐड किया है। कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे चाट मसाला, और एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे ले रही हूँ आमचूर पाउडर, इससे नाश्ता बहुत ही चटपटा बनेगा। और एक चौथाई चम्मच ली है मैंने यहाँ पे जीरा। तो फ्रेंड्स ये, ये कम मसालों में जो ये नाश्ता है बहुत ही गज़ब का बनता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जो रोटी से ये नाश्ता बन रहा है उससे इसका जो स्वाद है मेरे हिसाब से सौ गुना ज़्यादा और बढ़ रहा है, क्योंकि जो आजकल गर्मियों में ख़ास करके जो रोटी बच जाती है तो बिल्कुल भी कोई खाने का इच्छुक नहीं होते हैं। और फ्रेंड्स इस तरह आप उनको ये रोटी से, ये बासी रोटी से नाश्ता बना के दोगे तो यकीन मानिए वो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं दो चार चम्मच जिस जार में मैंने सूजी का एक पेस्ट बनाया था तो उसमें मैंने इस पानी ऐड करके जो इसमें बैटर लगा हुआ था वो यहाँ पे ऐड कर दिया है। दो चार चम्मच मैंने यहाँ पे एक कटोरी से ज़्यादा पानी ऐड किया है। तो आप फ्रेंड्स मेज़रमेंट के लिए कोई कप या कटोरी ज़रूर सेट कर लें, इससे आपका नाश्ता जैसा ये बनना चाहिए बिल्कुल वैसा ही बनेगा। तो बैटर हमारा बिल्कुल बन के तैयार हो गया है, इसको साइड रखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये कटोरी ली है, आपके पास जो भी कोई कटोरी है आपके घर में, आप उन कटोरियों में ये नाश्ता बहुत ही आराम से बन बना सकते हो फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ले ली है फ्रेंड्स मैंने एक कटोरी। आप चाहो तो फ्रेंड्स पहले इसमें तेल भी लगा सकते हो, पर यकीन मानिए ये नाश्ता बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। मैं इसमें कोई तेल नहीं लगा रही हूँ और इस कटोरी में अब ये जो बैटर है ये मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स ध्यान रखें जो बैटर है वो आप पूरा ना भरे, क्योंकि ये नाश्ता बनके काफ़ी फूल जाता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे इसको आधा ही ये बैटर इस कटोरी में भरना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं ईस्ट वेस्ट का कोई यूज़ नहीं कर रही हूँ, बिल्कुल यहाँ पे मैं साधारण तरीके से ये नाश्ता बना रही हूँ और हेल्दी नाश्ता है। तो यहाँ पे मैंने ये कटोरियों में बैटर डाल दिया है। यहाँ पे ले रही हूँ फ्रेंड्स मैं स्टीमर, क्योंकि ये जो कटोरियाँ है मेरी बहुत बड़े साइज़ की है। तो यहाँ पे मैंने एक लोटा पानी डाल दिया है इसमें और यहाँ पे ले लिया है फ्रेंड्स मैंने एक स्टैंड। इस तरह का आपके पास स्टैंड होगा तो आप इस तरह का स्टैंड ले लें। और ये ले ली है फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे छन्नी। तो छन्नी मैंने स्टैंड के ऊपर सेट कर दी है और अब मैं यहाँ पे एक एक करके जो मैंने कटोरी में बैटर डाला था तो वो फ्रेंड्स मैं अच्छे से कटोरियों को यहाँ पे सेट कर दूंगी। तो फ्रेंड्स ध्यान से रखें ताकि जो कटोरियाँ है आपकी हिले ना। तो थोड़ा सा इसको और तीखा नाश्ते में यदि तीखापन ज़्यादा होगा तो नाश्ते का स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं चिली फ्लेक्स ऊपर से डाल रही हूँ, आप चाट मसाला कुछ भी ऐड कर सकते हो ऊपर से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स इसमें सारे में कटोरियों में ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे मैं ढक ढक्कन से कवर करके पाँच मिनट मात्र इसको कुक करूँगी। पाँच मिनट में ये नाश्ता बहुत ही अच्छे से हमारा कुक हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स नाश्ता हमारा बिल्कुल अच्छे से फूल गया है और ये बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गया है और ये नाश्ता बहुत ही कम समय में बन के तैयार होता है और यहाँ पे ये अच्छे से ठंडा हो गया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब हम एक एक करके जो ये कटोरी है बाहर निकालेंगे। और फ्रेंड्स यदि वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा।
और फ्रेंड्स मैं आपसे यही उम्मीद करती हूँ, जितना आप मेरे को प्यार दे रहे हैं उतना ही आप इससे भी ज़्यादा बनाए रखें, पर इतना जितना बरसा रहे हो प्यार, इतना भी मेरे लिए काफ़ी है जो आप मेरी वीडियो डेली देख रहे हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने थोड़ा इसको हाथ के मदद से थोड़ा प्रेस करते हुए ये कटोरी से इस तरह ये जो हमने ये नाश्ता बनाया है बासी रोटी से, ये बनके बिल्कुल देखिए साबुत निकल के आया है। ये नाश्ता जितना डिफरेंट है ना फ्रेंड्स, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। और फ्रेंड्स अब आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपकी बासी रोटी बचती है तो इस तरह यदि आप नाश्ता सर्व करेंगे तो वो तो आपसे रोज़ यही डिमांड करेंगे कि आप चार पांच रोटी रोज़ बचा देना और इस तरह का हमें नाश्ता बना के दे देना। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये दूसरा भी यहाँ पे जो ये नाश्ता हमने कटोरी में रखा था, तो ये देखिए साबुत बिल्कुल निकल के आ गया है। और यहाँ पे फ्रेंड्स अब इसी तरह हम सारा नाश्ता निकाल के सर्व करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सुपर टेस्टी डिलीशियस बासी रोटी का खास करके नाश्ता, मैं बार बार जिक्र कर रही हूँ कि बासी रोटी का इतना टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हो रहा है फ्रेंड्स। यकीन मानिए बच्चे भी इसको बहुत ही चाव से खाएंगे। और फ्रेंड्स चाहो तो आप टिफ़िन में भी इस रेसिपी को बच्चों को दे सकते हो। यहाँ पे मैंने फ्रेश दही ली है और गुड़ और इमली की चटनी और हरी मिर्च के साथ ये नाश्ता सोने पे सुहागा है फ्रेंड्स। ये फ्रेंड्स मैं यहाँ पे without oil ये नाश्ता सर्व कर रही हूँ। बहुत ही यम्मी ये डिलीशियस लगता है। ये बिल्कुल हेल्दी नाश्ता मैंने बनाया है। और यदि आप चाहो तो थोड़ा इसको फ्राई कर भी सकते हो, तो पर फ्रेंड्स मैंने इसको बिल्कुल भी तेल में फ्राई नहीं किया है। बहुत ही साधारण तरीके से मैंने ये basi roti ka nashta बनाया है। और फ्रेंड्स ये सच में ही बहुत ही डिलीशियस है। तो फ्रेंड्स इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, लोगों के साथ शेयर कीजिएगा।